दोस्तों, alleppey Kerala का ही नहीं बल्कि भारत का भी एक लोकप्रिय पर्यटक स्थल है। यह जगह समुद्र बीच खूबसूरत बैकवाटर लेगून की वजह से जानी जाती है। इस जगह को पूर्व का वेनिस भी कहा जाता है। अगस्त और सितंबर महीने में यहाँ पर पारंपरिक नौका दौड़ का आयोजन होता है और यह नौका दौड़ पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र है। यहाँ पर घूमने के लिए बहुत सारी अच्छी जगह है। यहाँ की हरियाली पर्यटकों को अपनी ओर लुभाती है। तो चलिए जानते हैं यहाँ पर घूमने की खूबसूरत जगह कौन कौन सी है। दोस्तों, इससे पहले ये वीडियो पूरा देखना और हमारी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। दोस्तों, alleppey में जाकर आप दर्शनीय स्थलों पर घूमने भी जा सकते हैं। मुल्लाकलम राजेश्वरी मंदिर के दर्शन भी करने जा सकते हैं। यह मंदिर माँ दुर्गा को समर्पित है। इसे मुकलम भगवती मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। इस मंदिर में अन्य देवताओं जैसे भगवान श्री कृष्ण, नाग देवता, अयप्पा और अंजनी पुत्र वीर हनुमान आदि मूर्तियाँ विराजमान है। दोस्तों, alleppey में कृष्णपुरम पैलेस बहुत ही खूबसूरत जगह है। यह दक्षिण भारत का संग्रहालय है। इसका इतिहास अठारहवीं शताब्दी से जुड़ा हुआ है। अगर आप दक्षिण भारत की संस्कृति को और करीब से देखना चाहते हैं और समझना चाहते हैं तो यहाँ पर अपना एक दिन बिता सकते हैं। यह दिन आपके लिए यादगार रहेगा। दोस्तों, alleppey समुद्र तट के बीच को सैंड आर्ट फेस्टिवल और Alappuzha बीच फेस्टिवल के लिए जाना जाता है। alleppey बीच पर हर साल अगस्त के महीने में नेहरू बोट रेस ट्रॉफी का आयोजन होता है। ये केरला का प्रमुख आकर्षण है। alleppey समुद्र तट एक सौ पचास साल से भी ज़्यादा पुराना है। तो alleppey की यात्रा करने के लिए सबसे अच्छा समय अक्टूबर से फरवरी के बीच में माना जाता है, क्योंकि इस समय के दौरान तापमान मध्यम होता है। alleppey में जून और सितंबर के दौरान का समय मानसून का होता है, जो कि पर्यटकों के लिए सही नहीं है, लेकिन मानसून प्रेमी और ऑफ बीट यात्री इस समय भी alleppey घूमने का मन बना सकते हैं। दोस्तों, alleppey पर्यटन स्थल की यात्रा करने के लिए फ्लाइट, ट्रेन और बस में से किसी का भी चुनाव कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप alleppey पर्यटन स्थल की यात्रा के लिए यदि आपने हवाई मार्ग चुना है तो हम आपको बता दें, alleppey जाने वाले कोई सीधी उड़ान कनेक्टिविटी नहीं है। alleppey का सबसे नज़दीकी हवाई अड्डा कोची में है, जो लगभग बयासी किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और कोची एयरपोर्ट से आप टैक्सी या बस से alleppey पहुंच सकते हैं।
तो alleppey की यात्रा करने के लिए अगर आपने रेल मार्ग का चुनाव किया है तो बता दें Alappuzha रेलवे स्टेशन अपने आसपास के प्रमुख शहरों से कनेक्टिविटी के माध्यम से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। ट्रेन के माध्यम से alleppey की यात्रा करना सबसे अच्छा माना जाता है। alleppey जाने के लिए अगर आपने बस का चुनाव किया है तो हम आपको बता दें कि alleppey सड़क मार्ग के माध्यम से अपने आसपास के सभी शहरों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है और यात्रा के लिए तिरुवनंतपुरम और कोची जैसे शहरों से बसें नियमित रूप से चलती है। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें और कमेंट में बताएं आपको कौन सी जगह पसंद आई, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।